कभी कभी बुरा वक्त आपको अच्छे लोगों से मिलवाने के लिए आता है। ना करो हिम्मत किसी के बुरा वक्त में हंसने की, ना करो हिम्मत किसी के बुरे वक्त में हंसने की। ये वक्त है चेहरे याद रखता है, ये वक्त है चेहरे याद रखता है। दौलत हो तो परदेस में भी देस है और गुर्बत हो तो देश में भी परदेस। गुर्बत इंसान को अपने ही शहर में अजनबी बना देती है। तलख बातें अगर बोल दी जाएँ तो रिश्ते मर जाते हैं। तलख बातें अगर बोल दी जाएँ तो रिश्ते मर जाते हैं और दिल में रखी जाएँ तो दिल मर जाता है। खामोशी इख्तियार कर लेना दब जाने की अलामत नहीं, तरजीहात का फ़र्क है। हर बात और हर बंदा जवाब का मुस्तहिक नहीं होता। बेनस्ले लोगों की सबसे बड़ी निशानी ये होती है, तुम उसे जितनी इज़्ज़त दोगे वो तुम्हें इतनी ही तकलीफ़ देगा। लोगों की बातें कचरा होती हैं, इनको सर पर सवार ना रखें। शिर्क के बाद बदतरीन गुनाह अल्लाह की मखलूक को तकलीफ़ पहुंचाना है। ज़िंदगी में अगर खुश रहना चाहते हैं तो एक छोटा सा असूल अपना लीजिए। जो खोया इसका गम नहीं, जो पाया वो किसी से कम नहीं। जो नहीं है वो एक ख्वाब है, जो मिला वो लाजवाब है, जो मिला वो लाजवाब है। शाख पर बैठा परिंदा शाख की कमज़ोरी से नहीं डरता, क्योंकि उसे अपने परों पर एतमाद होता है। अगर ज़िंदगी में सुकून चाहते हो तो कभी किसी से तवक्को मत रखो। तवक्को का प्याला हमेशा ठोकरों की ज़द में रहता है। मीठे लहजे से दिल जीत कर, मीठे लहजे से दिल जीत कर यहाँ लोग ज़िंदगियाँ उजाड़ देते हैं। इंसान सब कुछ भूल सकता है, लेकिन अपनी बेकदरी नहीं भूलता। ज़िंदगी बहुत तलख है और इसमें लोग अपने अपने हिस्से का जहर मिलाना अपना सवाब समझते हैं।
इतने रिश्तों का क्या फ़ायदा जब हर तकलीफ़, दुख अकेले ही काटनी है। लिहाजा ख़ुद को मज़बूत कर लें ताकि अपना गम खुद उठा सकें। आपकी कीमत तब होती है जब आपकी ज़रूरत होती है। ज़िंदगी का पहला गुस्ल भी किसी और ने दिया और आखिरी भी कोई और देगा, फिर इतनी सी औकात पर अकड़ कैसी? औलाद की वफ़ा बुढ़ापे में पता चलता है, भाई की वफ़ा शादी के बाद पता चलता है, शौहर की वफ़ा बीवी की बीमारी में पता चलता है, बीवी की वफ़ा शौहर की गुर्बत में पता चलती है, दोस्त की वफ़ा मुसीबत में पता चलता है। मोहब्बत में शक और गुस्सा वही लोग करते हैं जो आपको खोने से डरते हैं। यकीन करो, इस दौर में इज़्ज़त वाले लोग सख्त परेशान हैं। बाकी चमचागिरी, चुगलखोरी, दो नंबर बंदे इस टाइम सबसे ज़्यादा अरूज पर हैं। लोगों की बातें दिल पर लेना छोड़ दो, क्योंकि ज़िंदगी का मकसद रब को राज़ी करना है, लोगों को नहीं। ज़िंदगी में हमेशा अहमियत इसी को दो जो तुम्हारी कीमत समझता हो। इंसान के इर्द गिर्द ऐसे भी लोग अपनों की शक्ल में मौजूद होते हैं जो गले लगाकर इंसान की जड़ें काट देते हैं।